Hello guys, welcome to MEDISHAN VLOGS. कहते हैं कि फिल्में समाज का आईना होती हैं, ये बात कितनी सच है ये आप Movies देखकर पता लगा सकते हैं। कुछ Movies ऐसी होती हैं जिनको देखकर हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है। आज के इस दौर में Movies देखना सबसे ज़्यादा पसंद किया जा रहा है। आजकल हर कोई Movies देखना चाहता है। अगर टाइम पास नहीं हो रहा है तो Movies देख लेते हैं, अगर कहीं घूमने गए हैं तो Movies देख लेते हैं, दोस्तों के साथ या फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करना है तो साथ में बैठकर Movies देख लेते हैं। Movies की कई सारी कैटेगरीज होती हैं और लोगों पर डिपेंड करता है कि वो किस कैटेगरी की movie ज़्यादा देखना पसंद करते हैं। कुछ लोग adventure, fantasy, crime, thriller, suspense और भी कई कैटेगरीज की Movies होती हैं जिनको देखना लोग पसंद करते हैं। कुछ Movies होती हैं जो बायोपिक होती हैं और कुछ रियल लाइफ पर बेस होती हैं। लेकिन जब हम एडवेंचर, फैंटेसी वाली Movies देखते हैं तो एक नई दुनिया में खो जाते हैं। Movies का असर हमारे दिमाग पर काफ़ी होता है और ये असर कितनी देर तक रहेगा ये कहा नहीं जा सकता। कभी-कभी Movies देखना फायदेमंद होता है और कभी-कभी नुकसानदायक भी हो सकता है। जैसे एक सिक्के के दो पहलू होते हैं, इसी तरह से हर चीज के एडवांटेज और डिसएडवांटेज भी होते हैं। लेकिन आज हम बात करेंगे दो ऐसी Movies के बारे में जो आपको जरूर देखनी चाहिए। इन Movies को देखने से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। ये Movies 2021 में रिलीज हुई थी और अगर आपने इन Movies को अभी तक नहीं देखा है तो जरूर देखें। पहली movie है डोंट लुक अप। ये एक साइंस फिक्शन हॉलीवुड movie है। इसमें दिखाया गया है कि हमारी अर्थ पर ग्लोबल वार्मिंग या पर्यावरण को लेकर इंसान खतरे में है, लेकिन इसकी चिंता किसी को नहीं है। हर कोई अपनी लाइफ में मस्त है, बिजी है, कोई पैसे कमाने में बिजी है, कोई अपने लाइफ में स्ट्रगल को लेकर बिजी है, सरकारें अपनी पॉलिसीज में बिजी है। इस movie में दिखाए गए साइंटिस्ट सरकार और जनता को जागरूक करने की कोशिश करते हैं, लेकिन हर कोई इन सब चीजों को सीरियस नहीं लेता है। इस movie को लीड किया है हॉलीवुड एक्ट्रेस जेनिफर लॉरेंस ने। यह एक बहुत ही फेमस एक्ट्रेस हैं। आप समझ सकते हैं अगर ये इस movie में हैं तो इसकी कहानी कितनी अच्छी होगी। इस movie में दिखाया गया है कैसे बड़े-बड़े बिजनेसमैन, कंपनियां और सरकार अपने फायदे के लिए इन सारे मुद्दों यानी कि जैसे ग्लोबल वार्मिंग, पर्यावरण और भी कई सारी चीजें होती हैं, अपने फायदे के लिए इन मुद्दों का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन जब मुसीबत आ जाती है तब ये सब लोग मैदान छोड़कर भाग जाते हैं, जनता को मुसीबत में डालकर। ये एक साइंस फिक्शन movie है। इस movie को जरूर देखना चाहिए। इस movie को देखकर आप समझ सकते हैं कि दुनिया में क्या चल रहा है और लोग बिल्कुल सीरियस नहीं हैं ग्लोबल वार्मिंग को लेकर, अपनी अर्थ को लेकर, किस तरह से इंसान इन सब चीजों को बर्बाद कर रहा है। दूसरी movie है जय भीम। ये एक इंडियन सिनेमा की साउथ movie है। इस movie को लीड किया है साउथ के जाने माने एक्टर सूर्या ने। इनकी एक्टिंग दमदार तो है ही और दर्शकों पर भी एक छाप छोड़ जाते हैं। इस movie में दिखाया गया है कि कैसे एक कमजोर और गरीब समाज का शोषण किया जाता है। पुलिस के द्वारा और प्रशासन के द्वारा झूठे केसेस में फंसाकर गरीब और कमजोर मजदूरों को फंसाया जाता है।
बड़े-बड़े बिजनेसमैन, पैसे वाले और पॉलिटिशियंस को बचाने के लिए। इनका केस लड़ने के लिए कोई वकील तक नहीं मिलता है, क्योंकि वकील की फीस ज़्यादा होती है। इतने पैसे इन लोगों के पास नहीं होते हैं, इनके परिजनों के पास नहीं होते हैं कि एक वकील हायर कर कर उनको जेल से छुड़ा सकें, और ये गरीब मजदूर जेल में ही झूठी सजा काट रहे होते हैं। सूर्या ने इस मूवी में एक वकील का किरदार निभाया है जो कि बहुत ही बेस्ट परफॉर्मेंस दी है, जो गरीब और कमजोर लोगों का केस लड़ते हैं और उसकी फीस भी नहीं लेते हैं और उनको इंसाफ दिलाते हैं। इस मूवी में दिखाया गया है कैसे तारीख पर तारीख बढ़ती जाती है और एक निचले और कमजोर वर्ग का आदमी कितना परेशान होता है। ये मूवी सच में एक समाज का आईना है। इस मूवी को आपको एक बार जरूर लाइफ में देखना चाहिए। ये बहुत ही बेहतरीन मूवी है। इसमें जो भी किरदार हैं जिन्होंने इसमें रोल प्ले किया है बहुत ही अच्छे से किया है। मैंने इस मूवी को देखा तो मैं बहुत ही प्रभावित हुआ और बहुत ही कुछ मुझे सीखने को मिला समाज में कैसे क्या हो रहा है और कैसे गरीब लोगों की आवाज़, कमज़ोर लोगों की आवाज़ कोई उठाना नहीं चाहता। तो दोस्तों, मैं ईशान हुसैन और आप देख रहे हैं MEDISHAN VLOGS। मेरा एक और यूट्यूब चैनल है MEDISHAN MEDICOS के नाम पे। मैं उस चैनल पर हेल्थ से रिलेटेड, बीमारियों से रिलेटेड और दवाओं से रिलेटेड जानकारी देता हूं। आप उस चैनल पर जाकर उस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, जानकारी अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें। अगर मेरे चैनल पर नए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे कि ऐसे वीडियोज़ आपको हमेशा मिलते रहेंगे।